वहीं लोकसभा चुनाव को लेकर उत्तर प्रदेश में बीजेपी ने कमर कस ली है। प्रदेश में चुनाव प्रचार के लिए स्वयं प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह ने कमान संभाल रखी है। वहीं प्रदेश स्तर पर भी बीजेपी ने बड़ी तैयारी कर रखी है। बीजेपी के अनुसूचित जाति मोर्चा ने वोट बटोरने के लिए एक नए अभियान की शुरुआत की है। बीजेपी ने बीजेपी की पहचान सेवा और सम्मान नाम से एक नई मुहिम शुरू की है, जिसको लेकर हमारे संवाददाता अनूप त्रिपाठी ने बीजेपी नेता से खास बातचीत की है।
उत्तर प्रदेश में लोकसभा चुनाव में बड़ी जीत हासिल करने के लिए और ख़ास तौर पर अनुसूचित जाति के लोगों को जागरूक करने के लिए बीजेपी के अनुसूचित जाति मोर्चा की तरफ से एक और बड़ा अभियान शुरू किया जा रहा है। अभियान का नाम है भाजपा की पहचान, सेवा और सम्मान। हमारे साथ खास बातचीत के लिए हैं बीजेपी अनुसूचित जाति मोर्चा उत्तर प्रदेश के अध्यक्ष। सर, कैसे देखते हैं, ये कैसा अभियान है, किस तरह का अभियान है, कहाँ-कहाँ जाएंगे आप, किन-किन लोगों से मिलेंगे, किस तरह से लोगों को जागरूक करेंगे?
अनुसूचित मोर्चा भाजपा की पहचान, सेवा और सम्मान, इस भाव से हम लोगों ने अपने अनुसूचित समाज में भारतीय जनता पार्टी ने काम किया है। और इसको ध्यान में रखते हुए जो उत्साह अनुसूचित समाज में दिखाई दिया, अभी मैंने अनुसूचित मोर्चा के छह सम्मेलन कराए और कोई भी सम्मेलन ऐसा नहीं जिसमें एक लाख नब्बे हजार सवा लाख की संख्या से कम रहा। अभी मैंने सात मार्च को मैंने आगरा में सम्मेलन कराया, बड़ी संख्या में लोग जुटे। उसका एक मुख्य उद्देश्य है कि जो सम्मान भारतीय जनता पार्टी अनुसूचित समाज को मिला, उससे हमारा समाज बड़ा गौरवान्वित है, उत्साहित है। वो कहता है कि बाबा साहब को जितना सम्मान भारतीय जनता पार्टी में मिला है किसी भी दल में नहीं मिला। भारतीय जनता पार्टी के हमारे, चाहे वो बाबा, अपने बाबा साहब का वो पंचतीर्थ बनवाना रहा हो और संविधान दिवस मनाना रहा हो या 26 अलीपुर रोड जहां पर उन्होंने अंतिम सांस ली उसका स्मारक बनवाना, गुजरात में एक संकल्प भूमि का निर्माण, ये सब चीज़ों को ध्यान में रखते हुए समाज के बीच में जब हम लोग ये पुस्तक ले करके जा रहे हैं तो उनके अंदर एक पॉजिटिविटी अंदर दिखाई देती है और वो कहते हैं कि हमें सबसे ज़्यादा सम्मान और जो अभाव में हम जीते थे वो हमको प्रभाव में भारतीय जनता पार्टी ने ला दिया। और हमने एक नारा लगाया, मोदी जी के राज में, मैं, मैंने ना, मोदी जी के, मोदी जी ने ठाना है देश से गरीबी हटाना है, बहुत बहुत रह लिए अभाव में, मोदी जी के राज में, अनुसूचित जाति प्रभाव में। ये मैंने दो नारे दिए हैं।
ओके, आप कहाँ कहाँ जाएंगे उत्तर प्रदेश में, कितने कितने मंडलों में कितने लोगों से मिलेंगे?
उत्तर प्रदेश में मैं मैं 1918 मंडलों की मेरी कार्य रूप कार्य रूपरेखा मेरी तैयार हो गई, रोड मैप तैयार हो गया है। हम प्रत्येक मंडल में एक सम्मेलन का आयोजन कर रहे हैं। हमने अपनी टीम भी बना ली है कि वहां पर कौन लोग जाने वाले हैं। तो जैसे जैसे हमको तिथियां मिल रही हैं, उन तिथियों में अपने क्षेत्रीय पदाधिकारी, प्रदेश के पदाधिकारी, राष्ट्रीय पदाधिकारी, उत्तर प्रदेश में जो निवास करने वाले हैं वो सभी लोग जाने वाले हैं।
ये कब तक चलेगा अभियान, कितने दिनों का लक्ष्य है आपका?
ये हम पहले चरण से ले लेकर के सातवें चरण तक हमारा कार्यक्रम निरंतर जारी रहेगा।
बहुत शुक्रिया सर। आप थे रामचंद्र कनौजिया जी, बीजेपी उत्तर प्रदेश के अनुसूचित जाति मोर्चा के अध्यक्ष हैं और उनका कहना है कि भाजपा की पहचान सेवा और सम्मान ये जो अभियान हम चला रहे हैं, उत्तर प्रदेश के हम करीब 1900 मंडलों में बीजेपी के जो मंडल हैं वहां हम जाएंगे और लाखों लोगों से मिलेंगे, उन्हें जागरूक करेंगे और उन्हें बताएंगे कि प्रधानमंत्री मोदी की सरकार में अनुसूचित जाति के लोगों के सम्मान के लिए क्या-क्या किया गया है, बाबा साहब भीमराव अंबेडकर के सम्मान के लिए क्या-क्या किया गया है। लखनऊ बीजेपी मुख्यालय से वीडियो जर्नलिस्ट अंकित के साथ Anoop Tripathi, JK24x7 News.